हलो किशार भायो मैं रद धिर्कुष वहा आपके अपने यूट्यू चैनल चट्टाधारी सिर्ट्स में आप सभी किशान भायो को स्वागत है किशार भायो देखे यह लोकी का प्लोट है देख सकते हैं यह लोकी लगभब 15 कठा में यह लोकी का खेती किया हुआ है यह सामनीרי का खासेत आपके शामनी शामनी है दिखिए यहां कितना लोकी लटका हुआ है दिखिए कद्दू ही कद्दू आपको दिख रहा है दिखिए यह दिखिए साइज इसमें हार्वेस्टिंग भी आज हुई है फिर भी यह परसुन यह सब जो है वह दो दिन के अंदर में यह त्यार हो जाएगा लेकिन आप नंबर अफ लोकिस की संख्या देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा लोकी है थोड़ा यहां बनिया से दिखाईए यहां पर यह देखिए आप देख सकते हैं एक यहां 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 यानि हर गीरा गीरा पर आपको लौकी दिख रहा है लटका हुआ और यहां पर उपर में भी वतिया गीर रहा है यानि बहुत ही बढ़िया यह वराइटी है इस लौकी का भी मात्र हुआ है इसका साथ दिन हुआ है पचपन से साथ दिन ही हुआ है अभी धाट जो हुआ उपर छाही रहा है, पूरा भड़ा भी नहीं है, देखें यहाँ खाली है डाड़, देखें यहाँ, फिर भी, यानि बड़ी ही बहतरीन लोकी है, मार्केट में इसकी च्वाइस भी बहुत जादा है, कुस्टमबर सबसे ज़दा, इसी लोकी की भराइटी को च्वाइस करते हैं, क् उसका साइज नहीं लंबा ज़दा होता है नहीं छोटा होता है यानि Medium साइज होता है उसके बाद इसमें और खास्यत हैं पुरा हारा भी होता है और बहुत ही मुलायम होता है तो किसानवन्दू आप लोग भी जरूर इस भराइटी को लगा और मुझे जरूर बताए कि आपक देखते रहें अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि खेती से संबंदित सारा जनकारी मिलते रहेगी यहां पे भी देख सकते हैं इतना ही दूर में कितना ज़्यादा लोकी है अक्चलि मुझे खाड़ा होने में भी नहीं बन रहा है क्योंकि धार जो है इसकी हाइट जारा नहीं है और इतना ज़्यादा लोड उठा चुका है जो कि नीचे आ चुका है हलका लगा एक वित्ता न पूरा प्लोड को देखा यह वीडियो में देखिए इसमें दिख़िए कि उंद Goldman आपको 2002 नहीं नहीं दिखा है देगा पुड़े प्लोड में जो है हूँा यह साँफ यह साँफ यह साइज का आपको लुकी मिलेगा बस पुर्ण तयारी नहीं मिलेगा क्योंकि आज ही इस सेक्टी साइड जो चीज की जवरत होता है इसमें दावा स्प्रेय हो जाता है जिसके वैसे ना इसमें कहीं फंगस का अटेक है नहीं इसमें बत्या टेर दीख रहा है यानि एकदम सीधा और सुरक्षित बढ़िया बत्या टेर अगारा ज्यादा होने की समभना होता है जब स्टाइड में हो इधर आपको दिखा रहे हैं अ धे टेर लेगा घरा लेगा जीए है कि रहा इधार साइड उसके हैं किर्फाै भूर धर देख सकते हैं तकी पूरा दि kendra को करें आपको साइड दिख रहा है यह को यह साइज का जो है यह यह साइज का जो है लौकी आपको अगर मंडी में जाता है तो बहुत ही बढ़िया रेट में मिलेगा यानि 2-4 रुपिया हर पीस पे ज्यादा मिलेगा देख सकते हैं यानि इसमें से कल भी हर्वेस्टिंग होगा कुछ है यह सब कल हर्वेस्टिंग होने वाला देखिए उसक जो किशान बंदु है वो डेली हर्वेस्टिंग करते हैं और डेली अपना मार्केट में ले जाते हैं देखिए तो नीचे भी दिखाईए कि पलोट कितना साफ सुतरा इसमें इतना बहतरीन यह पलोट है साफ सुतरा कि इसमें अगर आप लेट भी जाईएगा तो कोई दिक तो किशान बंदु फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में आप जयूर मोका मिले और अगर आपके पास खाली पलोट है तो अभी लगा दीजिए आपको अच्छा खासा डेट भी मिल जाएगा डेट तो जो भी हो लेकिन आपका फलन बढ़िया होगा तो जो भी डेट हो चाहते हैं तो आप मार्केट में पीच हो से लगा सकते हैं तो देखें आपकें अश्या क्यों को पैर बतादां आप किसी भी शौप से जाकर करके आप मोडेला विंस लिजिए और आप एक सब्ता के बाद आप कहें भी जाकर के आप अपने प्लोट पे लगा लिजिए अच्छा खासा वो भी हरडेट देगा और बनिया मुनाफ़ा हो जागा विंस में क्योंकि पिछले वार विंस में अच्छा खासा पैसा हुआ है जो भी हमारे किशान बंदू लगाए थी क्योंकि उसका वीडियो भी में बहुत सरा प्रवाइड क्या हो आप विंस की वीडियो देख सकते हैं आप विंश की वीडियो देख सकते हैं, आपको उसमें किलियर जो है उसमें दिखाई देगा कि किस तरह से विंश की खेती किया हुआ है, अगर मंचिंग पे करते हैं तो जादा ही वहतरीन होगा, और जादा अच्छा फलन होगा, साइड भी अच्छा होगा, ठीक है, फिर मिल मिलते हैं लिए वीडियो में जाहिन जाय भारत